प्यारे दोस्तों, चल रहा है Bihar ssc science में प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों का सीरीज़, जहां हम आज बायोलॉजी का सेकंड चैप्टर देखने वाले हैं। इससे पहले फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट करवा दिया है और ये सेकंड चैप्टर है पादप ऊतक एवं जंतु ऊतक, ठीक है, प्लांट टिश्यू एवं एनिमल टिश्यू के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे और इसमें पूछे गए जितने भी प्रीवियस ईयर प्रश्न हैं सभी हम लोग करने वाले हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। तो मैं सत्यपुरी, आप सभी का स्वागत है Puri Pathsala में। चलिए पहले प्रश्न से देखते हैं क्या पूछ रहा है। देखिए, मानव शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है? किसके माध्यम से होती है? आरबीसी। आरबीसी क्या है? रेड ब्लड सेल है, लाल रक्त कोशिकाएं हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। और यहाँ आप देख सकते हैं ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल जो है आरबीसी में समा जाते हैं और उसके बाद हेम जो आरबीसी का ही पार्ट है उसके द्वारा ये शरीर के विभिन्न मसल्स में, विभिन्न पार्ट्स में पहुंचा दिए जाते हैं। तो वहाँ तक रक्त जो है आपको ऑक्सीजन ले जाता है और ऑक्सीजन की आपूर्ति हो जाती है। क्योंकि ऑक्सीजन की कमी से आपको पता होगा मसल्स जो है लैक्टिक अम्ल निकालते हैं और जब हम कोई भारी काम करते हैं या दौड़ते हैं या कुछ इस तरह के काम करते हैं तो हमें दर्द जो पेन होता है वो यही ऑक्सीजन की कमी से होता है। सही जवाब हो जाएगा आरबीसी, रेड ब्लड सेल। वहीं आपका डब्ल्यूबीसी जो है, वाइट ब्लड सेल जो है, ये जो है हमारे शरीर को प्रतिरक्षा प्रदान करता है, प्रतिरक्षा तंत्र के लिए जिम्मेदार है सफ़ेद रक्त कोशिकाएं। आरबीसी के लाइफ की बात करें तो इसकी लाइफ जो है 100 से 120 दिन की, जबकि डब्ल्यूबीसी की 20 दिन से भी कम लाइफ होती है, यानी जीवन काल होता है। दूसरा प्रश्न देखिए पूछ रहा है, किस रक्त वर्ग के व्यक्ति सार्वदाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर कहलाते हैं? अब दो चीज़ है, एक है सर्वदाता, एक है सार्वत्रिक ग्राही। दोनों के बारे में हम पढ़ेंगे। डोनर मतलब कि क्या हो गया? दाता। रिसिपेंट मतलब हो गया ग्राही, ठीक है। अच्छा देखिए, यूनिवर्सल डोनर पूछ रहा है तो यूनिवर्सल डोनर वो है जो सभी को दे सकता है, जैसे कि आपका ओ है और इसमें कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है, एंटीजन नहीं पाया जाता है। ये पूछा जाता है कि इस किस में एंटीजन नहीं पाया जाता है, तो ओ में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है, जबकि आपका ए बी में जो है ए प्लस बी दोनों ही एंटीजन है, दोनों ही एंटीजन यहाँ पे मौजूद हैं, इसलिए ओ में चूंकि एंटीजन नहीं है इसलिए ये सभी को दे सकता है। यहाँ देखिए रिसिपेंट जो है A B, A B O सभी को दे पा रहा है, ए बी को, ए बी को और ओ को सभी को दे सकता है। वहीं जो ए बी है इसमें चूंकि आपका दोनों ही एंटीजन पाए जाते हैं तो ये ए को नहीं दे पाएगा, ये बी को भी नहीं दे पाएगा, ये ओ को भी नहीं दे पाएगा, ये सिर्फ और सिर्फ ए बी को दे पाएगा, ठीक है। ये आपको क्लियर होना चाहिए। दूसरा प्रश्न जो इसमें से पूछता है वो ये है कि सार्वत्रिक ग्राही कौन है, ठीक है, यूनिवर्सल एक्सेप्टर कौन है। तो ये भी आप देख सकते हैं, ए बी देखिए सबसे ले रहा है, ए से भी ले रहा है, बी से भी ले रहा है, ए बी से भी ले रहा है, ओ से भी ले रहा है, तो ए बी सबसे ले सकता है।
अच्छा, यहाँ पे अगर एग्जामिनर को मन हुआ तो वो प्रश्न को थोड़ा घुमा सकता है और आपसे पूछ सकता है ओ पॉजिटिव या ओ नेगेटिव कौन है जो यूनिवर्सल डोनर है। तो आपको याद रखना है डोनर देने से अगर आप किसी को देते हैं तो क्या हो जाता है, नेगेटिव, आप में कमी आ जाती है। तो ओ नेगेटिव जो है ये यूनिवर्सल डोनर है, ओ नेगेटिव, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, यहाँ आप कंफ्यूज मत होइएगा, पॉजिटिव में नेगेटिव में सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, और उससे भी सही जवाब हो जाएगा ओ नेगेटिव अगर रहता तो वो ज़्यादा सही आंसर होता है इस प्रश्न का। चलिए देखिए तीसरा नंबर प्रश्न, फिर इसी से संबंधित एक और प्रश्न पूछ रहा है, ब्लड ग्रुप सर्वव्यापक ग्राहता कौन है, यानी कि यूनिवर्सल रिसिपेंट बोल दीजिए, यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोल दीजिए, कौन है यही पूछ रहा है। और अभी हमने बताया कि ए बी जो है वो सभी से ले सकता है, यानी सही जवाब कौन हो जाएगा आपका A B, A B A B O सभी से ए बी ले सकता है। और इसमें ए और बी दोनों ही एंटीजन पाए जाते हैं, ये पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न में बढ़ते हैं। अच्छा, ये जो रक्त समूह है इसकी खोज किसने की, तो ये भी याद रखिएगा आप, रक्त समूह की खोज किस करते हैं, लैंडस्टीनर, लैंडस्टीनर, ठीक है। और इसके लिए इनको नोबेल प्राइज मिलता है 1930 में रक्त समूह की, यानी कि ब्लड ग्रुप की खोज के लिए। तीसरा प्रश्न में आ जाते हैं, पूछ रहा है कि कौन सा ब्लड ग्रुप हो चुका है। चौथा प्रश्न, ये प्रोटीन नहीं है। देखिए कोलेजन एक प्रोटीन है, ये मार्केट में भी मिलता है। कोलेजन प्रोटीन जो है वनस्पति प्रोटीन है, रेशम प्रोटीन से बना हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद इलास्टिन भी जो है एक प्रोटीन का पार्ट है। जो आपका लिम्फोसाइट है, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। ये प्रोटीन नहीं है बल्कि ये क्या है, ये आरबीसी का पार्ट है, रेड सॉरी आरबीसी ने डब्ल्यूबीसी का पार्ट, व्हाइट ब्लड सेल का, ठीक है, डब्ल्यूबीसी का पार्ट है लिम्फोसाइट। और आप देख सकते हैं लिम्फोसाइट कुछ इस तरह से इसकी आकृति होती है। और ये लिम्फोसाइट क्या करता है, ये जो होता है ना श्वेत रक्त कणिकाओं के भाग है, ये जीवाणुओं का भक्षण कर लेता है। हमारे शरीर में जो भी जीवाणु आते हैं उसका भक्षण कर लेता है और हमारे शरीर को प्रतिरक्षा प्रणाली प्रदान करता है। अभी जो कोरोना फैला था उसमें लिम्फोसाइट वर्ड का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा था, और जिसमें भी वाइट ब्लड सेल मजबूत है, वाइट ब्लड सेल की मात्रा ज़्यादा है, काउंट ज़्यादा है, उसमें लिम्फोसाइट अच्छी मात्रा में थी और उन लोगों को कोरोना ने ज़्यादा परेशान नहीं किया, ठीक है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। उत्तक संवर्धन, पांचवा प्रश्न, को विट्रो में उगाकर विषाणु मुक्त पादप तैयार करते हैं। तो कौन सा पौधा ये प्रोसेस है, मतलब किसको लगाते हैं उत्तक संवर्धन में, ठीक है। सिंपल समझिए प्रश्न को। देखिए यहाँ पे हिंदी कुछ ज़्यादा ही टिपिकल हिंदी का उपयोग किया गया है, इसे समझाता हूँ। उत्तक संवर्धन मतलब होता है किसी एक उत्तक को जो है प्लांट किया गया और उससे पूरे पौधे का निर्माण किया गया, ठीक है। विट्रो में उगा के एक ऐसा सेफ इन्वायरमेंट है जहाँ पे जो है आपका जल और मिट्टी रहती है और उसके अंदर इसे लगाया जाता है, विषाणु मुक्त पादप तैयार किया जाता है। मैंने बताया कि सेफ इन्वायरमेंट के अंदर उगाया जाता है। तो किसको लगाया जाता है यही पूछा जा रहा है। तो देखिए विभाज्योतक को लगाया जाता है। किसे? विभाज्योतक, ऑप्शन डी। और सर बोलिएगा विभाज्योतक सर होता क्या है, तो देखिए यहाँ पे जो ऊपर का पार्ट है इसे बोलते हैं शीर्ष विभाज्योतक, ठीक है। बीच वाला देखिए अंतर्विष्ट विभाज्योतक और नीचे वाला जो है पार्श्व विभाज्योतक। जो विभाज्य हो सके वैसे उत्तक विभाज्योतक कहलाते हैं।
ये देखिए ऊपर वाला यही आगे बढ़ते जाएगा, बड़ा होते जाएगा, अविभाज्य होते जाएगा, फिर धीरे धीरे पेड़ बड़ा होते जाएगा। यहाँ से देखिए नए नए जो है तने आपके निकलते जा रहे हैं, तो अंतर्विष्ट विभाज्योतक है। और ये वाला सबसे कम होता है, धीरे धीरे बढ़ता है नीचे का पार्ट, ठीक है। तो ये हो गया आपके विभाज्योतक के तीनों भाग जो है इसमें आपने देख लिया है ना। और विभाज्योतक को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको कहते हैं मेरिस्मेटिक, मेरिस्मेटिक टिश्यू, मेरिस्मेटिक उत्तक बोल लीजिए, मेरिस्मेटिक टिश्यू बोल लीजिए, दोनों एक ही चीज़ है। तो ये भी आपको याद होना चाहिए क्योंकि ये भी इंग्लिश में भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो आप दोनों ही चीज़ याद रखिएगा। सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी। अब देखिए यहाँ पूछ रहा है कौन सा पशु उत्तक नहीं है, ठीक है, कौन सा पशु उत्तक नहीं है। और यहाँ आप देखिए पेशी उत्तक तो पता है हमारे मसल्स में पाया जाता है, पशु उत्तक वही है जो कि इंसानों में भी पाया जाता है, ठीक है। तो पेशी उत्तक, संयोजी उत्तक भी हाथ तो होता है हमारे शरीर में, जैसे लिगामेंट हो गया, रक्त हो गया, तरल संयोजी उत्तक, त्वचा जो है ये भी एक संयोजी उत्तक है, ये भी हमारे शरीर में पाया जाता है। तो कौन सा नहीं होगा, होगा मेरिस्मेटिक उत्तक। अभी जो मैंने ऊपर बताया वही हो जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब, मेरिस्मेटिक उत्तक जो है नहीं है, और इसे ही क्या बोलते हैं, विभाज्य उत्तक बोलते हैं, है ना। अभी आपको करवाया मेरिस्मेटिक उत्तक, मेरिस्मेटिक टिश्यू जो है यही प्लांट टिश्यू है। यानी हम लोग टिश्यू चैप्टर ही पढ़ रहे हैं तो टिश्यू से ही संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। अच्छा, आप में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे क्लास जो है लेट आ रही है, तो क्लास लेट आने का कारण है कि मेरा ऑफिस का टाइमिंग थोड़ा चेंज हो गया है, जिस कारण व्यवस्थित करने में थोड़ा समय लग गया, लेकिन अब से क्लास आपकी रेगुलर चलते रहेंगे, तो इसकी आप टेंशन ना लें, आपका कोर्स कंप्लीट करा दिया जाएगा समय से। कौन सा मानव रक्त में नहीं पाया जाता है पूछ रहा है, ठीक है। देखिए लूकोसाइट पाया जाता है, कहाँ हमने देखा है, यहाँ आप देख सकते हैं लिम्फोसाइट है ना, डब्ल्यूबीसी का फाइट पार्ट, उसी तरह डब्ल्यूबीसी का पार्ट ये भी है। कौन सा, लुकोसाइट, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, ये तीनों है। कौन सा नहीं होगा, कॉन्ड्रोसाइट नहीं होगा। सही जवाब हो गया आपका option D, chondrocyte white blood cell का पार्ट नहीं है। एक सल्फर युक्त, देखिए सल्फर एस किसमें पाया जाता है, कौन से अमीनो अम्ल में पाया जाता है। तो अमीनो अम्ल के बारे में आपको पता होना चाहिए कि अमीनो अम्ल क्या है, तो ये प्रोटीन की इकाई है। प्रोटीन की इकाई क्या है पूछा जाता है, तो अमीनो अम्ल जो है आपके प्रोटीन की इकाई है। और यहाँ पे जो आपका प्रश्न पूछा जा रहा है कि सल्फर युक्त कौन सी है, तो यहाँ पे देखिए सिस्टीन है ना, सिस्टीन क्या है, सल्फर के फॉर्म में, सल्फर का फॉर्म इसमें जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे आप स्ट्रक्चर भी इसका देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे सल्फर जुड़ा हुआ है, ये जो अमीनो अम्ल है ना, ये आपका क्या है, सिस्टीन है, जो कि सल्फर युक्त अमीनो अम्ल है। और ये स्ट्रक्चर आपको याद नहीं रखना, आपको बस याद रखना है कि सिस्टीन में सल्फर मौजूद है, यहाँ आप देख ही सकते हैं सल्फर मौजूद है। नवा प्रश्न देखिए, कौन सा कथन सही नहीं है, ध्यान दीजिए, बोल रहा है सही नहीं है, सही है कहीं कहीं में आदमी फंस जाता है। तो चलिए देखते हैं कौन सा सही नहीं है। मान लीजिए आपने नहीं नहीं पढ़ा और यहाँ पढ़ लिया कि अस्थि मज्जा मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करता है, आप ऑप्शन ए पे क्लिक किए और आगे बढ़ गए, जबकि आपको देखना था, आप ऑप्शन बी सी डी सबको देखना था, इसलिए प्रश्न ठीक से पढ़ेंगे और इस गलती से बचने का कोशिश करेंगे। तो देखिए ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, देखिए उसके बाद ऑप्शन सी, मध्य कर्ण में मौजूद स्टेपस मानव कंकाल की सबसे छोटी हड्डी है, ये भी सही है। स्टेपीज बोल लीजिए, स्टेप्स बोल लीजिए, हमारे कान के यानी मध्य कान के अंदर पाया जाता है। और ये क्या करता है, जो भी हम लोग बाहर से आवाज़ें सुनते हैं ना, ये उसे ग्रहण करता है और फिर ये हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाने का काम करता है स्टेपीज, तो ये भी सही हो गया। अब देखिए मानव शरीर में मौजूद अपेंडिक्स एक अवशेषी अंग है, ठीक है, इसका यूज़ नहीं होता, ये भी बिल्कुल सही जवाब है। तो गलत कौन सा हो गया सर? तो मानव रीढ़ की हड्डियों में 28 नहीं बल्कि 26 कशेरुक पाए जाते हैं, ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। और यहाँ आप देख सकते हैं मेरुदंड का पार्ट जिसे वर्वट्रेप बोलते हैं, ठीक है, सॉरी वर्ट्रेप बोलते हैं, ठीक है। और ये जो है आपका लंबर का पार्ट है, लंबर का यहाँ आप देख सकते हैं। आपने सुना होगा कि कमर में जो दर्द की प्रॉब्लम होती है खासकर महिलाओं को, तो उसमें एल यानी कि ये जो लंबर वाला पार्ट है इसमें होता है L three, L four, L five. यहाँ आप सुनेंगे कि एल फोर एल फाइव के बीच गैप हो गया या एल थ्री एल फोर के बीच गैप हो जाता है। तो ज़्यादा ड्राइविंग करने वाले पुरुषों में, काम करने वाले कामकाजी महिलाओं में जो कि ज़्यादातर झुक के काम करती है, यहीं पे प्रॉब्लम होता है, ये लंबर का पार्ट है। उसी तरह से और भी पार्ट है, आ, आगे जो क्वेश्चन मिलेंगे उसमें मैं इसे ज़रूर डिस्कस करूंगा, तो वहाँ पे हम सभी पार्ट इसका देखेंगे। सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन बी जो है गलत है। दसवां प्रश्न पूछ रहा है कि मानव शरीर में वसा का पाचन मुख्यतः कहाँ होता है, ठीक है। तो मानव शरीर में जो वसा का पाचन कहाँ होता है वो देखेंगे। पहले देखते हैं कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ होता है, क्योंकि ये बहुत बार पूछा गया। तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ से शुरू होता है? तो मुख से शुरू होता है। कैसे सर? देखिए आप मुंह में चीनी डालते हैं तो चीनी जो है घुलने लगता है और आपको उसका स्वाद भी आने लगता है। स्वाद आने का मतलब ही है कि अब वो जो है डिज़ोल्व होना शुरू हो गया। उसके बाद अगर आप चावल के कुछ दाने को अपने मुंह में रखें और थोड़ी देर के बाद वो आपको मीठा लगने लगेगा, यानी कार्बोहाइड्रेट डिज़ोल्व हो गया। हमारे मुँह में सलाइवा पाया जाता है जो कि इसे पचाने का काम करता है। तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन हो जाएगा आपका मुँह से। प्रोटीन का पाचन पूछा जाता है कि प्रोटीन का पाचन कहाँ पे शुरू होता है, तो ये अमाशय यानी कि स्टोमच में शुरू होता है, अमाशय में। तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए आपका जो पूछा वसा का पाचन मुख्यतः कहाँ होता है, सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो ये जो है हमारे शरीर की छोटी आंत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। यहाँ आप देख सकते हैं फैटी एसिड, जो फैटी एसिड है, साथ ही मोनोग्लिसरीन जो है, ये छोटी आंत का ये भाग है जिसे यहाँ दिखाया गया है, और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है उसमें जाता है और उसके बाद लिम्फेटिक वेसल में ये चला जाता है। तो आपको इतना ज़्यादा बायोलॉजी नहीं जानना है, आपको सिर्फ ये याद रखना है जो आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि मानव शरीर में वसा का पाचन कहाँ होता है, बोलिएगा छोटी आंत में वसा, फैटी एसिड या फिर मोनोग्लिसराइड का पाचन जो है हो जाता है। ग्यारहवें प्रश्न में आते हैं, चलिए देखते हैं क्या पूछ रहा है। देखिए पौधों में फ्लोएम का क्या कार्य है, ठीक है। अब पौधों में दो चीज़ पाए जाते हैं, एक है जाइलम और एक है फ्लोएम। नाम से ही पता चला जाइलम, ठीक है, जाइलम। जाइलम मतलब क्या हो गया सर? जाइलम मतलब हो गया जल। अब फ्लोएम मतलब क्या हो गया? फ्लोएम, फ्लोएम मतलब हो गया फूड।
ठीक है, तो शरीर में मतलब पादपों में भोजन ले जाने के लिए फ्लोएम का इस्तेमाल होता है, जल ले जाने के लिए जाइलम का इस्तेमाल होता है। और ये एक दिशीय है, क्या है? एक दिशीय है, एक ही दिशा में होता है, किधर से? नीचे से ऊपर। जबकि फ्लोएम जो है ये द्विदिशीय है, क्या है सर? द्विदिशीय, ठीक है, ऊपर भी जाएगा नीचे भी आएगा। फ्लोएम फूड कार्बोहाइड्रेट जो है पौधों में फ्लोएम के माध्यम से ऊपर जाता है, फिर नीचे जड़ों तक पहुंचता है। तो आपका जो प्रश्न पूछा गया कि पौधों में फ्लोएम का क्या कार्य है, सही जवाब जाएगा या शर्करा या कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज जो भी बोल लीजिए को पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो गया। बारहवां नंबर का प्रश्न पूछ रहा है चलनी पट्टिका एक है, चलनी पट्टिका क्या है ये पूछा जा रहा है। तो देखिए जैसे मैंने बताया अभी एक पौधा का तना हमने लिया, ठीक है, ये पौधा का तना मान लीजिए हमने लिया। अब क्या किया मैंने, इसे यहाँ से बीच से काट दिया और कैमरा यहाँ पे सेट कर दिया ऊपर, आंख से यहाँ से मैं देख रहा हूँ इसे। तो इसको जब देखूंगा यही भाग है ये, इसे हम ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ऐसे छोटे छोटे गोल गोल तिरछे टेढ़े मेढ़े जो है भाग मिलते हैं, इसे ही बोलते हैं चलनी पट्टिका या चलानी पट्टिका। और इसके जरिए क्या होता है, इसके जरिए जो है हमारे पौधों में जो है फूड का यानी भोजन का सप्लाई संभव हो पाता है, ठीक है। तो ये हो गया चलनी पट्टिका। अब इसी को, इसी पौधे को मैंने लंबवत काट दिया, लंबवत काटा तो यहाँ आपको दिख रहा है लंबवत, तो लंबवत में ये जो भाग है ये जो है यही आपकी चलनी पट्टिका कहलाती है, चलन पट इसे बोलते हैं। तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, पोषवाह यानी कि फ्लोएम का भाग है चलनी पट्टिका। देखिए यहाँ पे नाम क्या लिखा है, पोषवाह, पोष मतलब पोषण यानी फूड, वाह मतलब वाहिका, फूड को ले जाने वाली वाहिकाएं यानी कि फ्लोएम जो है चलनी पट्टिका। तो आपको हिंदी भी याद रखनी है, इंग्लिश भी याद रखनी है, कुछ भी पूछ सकता है आपके BSSC में। और इस बार आपको बिल्कुल ठान के रखना है कि भाई मुझे BSSC निकालना है, एक पोस्ट मुझे कंफर्म करना है, और क्योंकि आपका एग्ज़ाम तो कंफर्म होना है क्योंकि अगले साल चुनाव है तो एग्ज़ाम होगा ही। अभी आपने देखा कि टीचर की वैकेंसी में कितनी जल्दी से एग्ज़ाम लिया गया, रिजल्ट दिया गया और सबकी बहाली भी कर दी गई है। तो पूरा जोर लगा दीजिए, पूरा ताकत लगा दीजिए, क्लास एब्सेंट मत कीजिए, सारा का सारा वीडियो देखिए। और इसका जो प्लेलिस्ट है मैं नीचे डाल दूंगा, इससे पहले भी बहुत सारे क्लास हो चुके हैं Bihar SSC के, तो वो सभी क्लास आपको देखना है और सबका PDF भी हमारे Telegram ग्रुप पे है, तो कमेंट सेक्शन में वो जो ग्रुप है वो जाके आप जरूर ज्वाइन कर लें। और पसंद आ रहा है वीडियो तो शेयर भी जरूर करते चलें। अब देखिए तेरहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है, तो पूछ रहा है तेरहवां प्रश्न में कि उत्तक क्या होता है, ठीक है, उत्तक क्या होता है ये पूछा जा रहा है। तो उत्तक वे कोशिकाएं हैं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान रहती है, मतलब दिखने में भी और कार्य में भी समान रहेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए ऑप्शन ए क्या बोल रहा है, परंतु दिखने में कार्य करने में भिन्न होती है, ये नहीं होगा। यहाँ पे भी देखिए दिखने में भिन्न, मूल रूप से भिन्न होती है, तो ये नहीं होगा। यहाँ पे क्या है, कार्य करने में भिन्न, ये भी नहीं होगा, ये ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान होती है, ये क्या कहलाती है, उत्तक कहलाती है। और उत्तक का अध्ययन पूछा जाता है तो उत्तक का अध्ययन क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी या हिस्टोलॉजी जो है उत्तक का अध्ययन कहलाता है, ये भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट।
चौदहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है देखिए, अस्थायी ऊतक के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? देखिए अस्थायी ऊतक, ठीक है, परमानेंट टिश्यू जो बनाया जाता है तो ये कठोर होता है और ये फ्लेक्सिबल नहीं होता है और ये जो है उसे यांत्रिक जो है सपोर्ट प्रदान करता है खड़ा रहने के लिए। तो अस्थायी संरचना होता है, आकार और क्रिया होती है और इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है विभेदन की प्रक्रिया, ठीक है। मॉस में संवहन ऊतक कंडक्टिंग टिश्यू बने होते हैं, जिससे कि जो है आपका जाइलम फ्लोएम जो है वो कंडक्टिंग टिश्यू है। उसी तरह के टिश्यू जो है मॉस में पाए जाते हैं, यानी कि एल्गी में पाए जाते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं मॉस, या ये आप देखे होंगे कि इसकी खेती भी होती है, धान के खेतों में भी पाया जाता है, जहाँ पे भी जल जमाव होता है या फिर आपको तालाब में भी देखने मिलेगा ये। तो उसी के बारे में पूछा जा रहा है कि मॉस जो है उसमें संवहन ऊतक यानी कि कंडक्टिंग टिश्यू जो होते हैं वो किसके बने होते हैं? तो वो जो है वो होते हैं पैरेन्काइमा यानी कि मृदु ऊतक यानी कि मुलायम। यहाँ आपको दिख रहा है ये काफ़ी मुलायम है। यहीं आपका अगर पेड़ हो जाएगा, ठीक है, पेड़ हो जाएगा तो वो काफ़ी कठोर होता है, तो वो हो जाएगा स्क्लेरेन्काइमा। उसका अगर छोटा पौधा हो जाएगा तो वो हो जाएगा आपका कोलेनकाइमा। और इसके ऊपर डिटेल जो है नेक्स्ट प्रश्न में भी हम देखेंगे। जाइलम फ्लोएम तो आपको पता ही है, ठीक है। तो सही जवाब हो गया आपका मृदु ऊतक यानी कि मुलायम ऊतक यानी कि पैरेन्काइमा। सोलहवां प्रश्न पूछ रहा है कि पौधों में प्राथमिक वृद्धि होती है, किसमें प्राथमिक वृद्धि यानी कि जो शुरुआती वृद्धि है वो किसमें होती है? तो वो होती है आपका विभाज्योतक में। और शीर्ष विभाज्योतक में ये जो शुरू का पार्ट है इसमें शुरुआती वृद्धि होती है। पिछले प्रश्न में भी आपको ये समझा दिया गया है, अंतर्विष्ट विभाज्योतक और पार्श्व विभाज्योतक, ठीक है। तो कहाँ पे होगा? एक तो होगा अधिक विभाज्योतक जो ज़्यादा हो पाता है और एक होगा शीर्ष विभाज्योतक। ऑप्शन आप देख लिए, अधिक और शीर्ष कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन बी। ऑप्शन सी और डी जो है ये दोनों ही सही है, इसमें प्राथमिक वृद्धि होती है। चलिए सत्रहवां प्रश्न देखते हैं क्या पूछ रहा है, ठीक है। देखिए पूछ रहा है कि आपका अधिक अंतरकोशीय प्रसार के लिए कोशिकाएं विरल रूप से संरचनित होती है। क्या मतलब है सर इसका? देखिए अंतरकोशीय प्रकार के लिए कोशिकाएं जो होती है विरल रूप से, सघन नहीं होती, विरल होती है, ठीक है, डेंसिटी कम होता है, संरचनित होती है, किसमें होती है? तो पैरेन्काइमा में होती है। ऑप्शन सी पैरेन्काइमा, यहाँ आपको दिखाया गया ना, कहाँ गया देखिए ये पैरेन्काइमा, ये क्या है? ये विरल रूप से है, विरल है। और सघन कहाँ होगा? घना कहाँ होगा? सघन होगा बड़े पेड़ में, पेड़ में, जिसको स्क्लेरेन्काइमा बोलते हैं, क्लोरेनकाइमा। फिर से आपका जो स्थूल कोन है कोलेनकाइमा, इसमें भी जो है सघन होगा, लेकिन जो आपका पैरेन्काइमा है यहाँ विरल हो जाएगा क्योंकि उतना डेंसिटी नहीं रहता, हल्का ये रहता है। आपको नेक्स्ट प्रश्न में इसको, ये कॉन्सेप्ट जो मैंने अभी बताया ये बस आप ध्यान में रखिए, नेक्स्ट प्रश्न में इसको और भी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। तो सही जवाब हो गया आपका पैरेन्काइमा। कोलेनकाइमा अभी मैंने आपको बताया, पैरेन्काइमा से ज़्यादा कठोर कोलेनकाइमा, क्लोरेनकाइमा से भी ज़्यादा कठोर आपका स्क्लेरेन्काइमा हो जाएगा, ठीक है। काष्ठी पौधे जो होते हैं उसमें स्क्लेरेन्काइमा पाया जाता है।
अठारहवां प्रश्न, जंतु कोशिकाओं में वृक्क को यांत्रिक समर्थन प्रदान करता है, कौन करता है? ठीक है, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए यांत्रिक समर्थन मतलब क्या हो गया, मैकेनिकल सपोर्ट, मतलब वो सही रूप से अपना शेप को बना के रखता है। तो ये क्या करेगा, ये एक क्यूब या आयत है, वो जो है वैसे टिश्यू जो है वो उसे यांत्रिक सपोर्ट प्रदान करते हैं, एपिथेलियम टिश्यू। ठीक है, एपिथेलियम टिश्यू का देखिए क्यूबॉइडियल शेप में है या आयत के शेप में है। ऑप्शन डी जो है आयत फल की क्यूबॉइडियल जो है ये आपका यांत्रिक समर्थन प्रदान करते हैं। अट्ठारह का ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पिक्चर में भी इसे देख सकते हैं किस तरह का ये होता है क्यूबॉइडियल। त्वचा के नीचे और आंतरिक भागों के बीच उत्तक बनता है। तो देखिए ये हमारा त्वचा है और यहाँ पे देखिए रोम निकले हुए हैं हमारी त्वचा से। तो ये हो गया आपका फर्स्ट लेयर, ये आपका फर्स्ट लेयर, सेकंड लेयर और उसका जो थर्ड लेयर है ये क्या है, ये वसा का लेयर है, वसा का। ठीक है, वसा उत्तक है। इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है एडीपोज उत्तक। वसा उत्तक या एडीपोज उत्तक बोला जाता है। और ये इस टाइप के गोल शेप में पाए जाते हैं और इसमें जो है आपका वसा जो है वो यहाँ पे वसा की बूंदें भरी हुई होती हैं, ये फूले हुए रहते हैं। ठीक है, इसलिए बोला जाता है ना कि चमड़े के अंदर जो है चर्बी जम गई, चमड़े के अंदर जो है वसा जम गया है, तो यहाँ पे होता है ये इस टाइप का। ठीक है, तो उन्नीस का सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, वसा। ठीक है, त्वचा के नीचे आंतरिक भागों के बीच वसा उत्तक पाया जाता है, यानी कि एडिपोज टिश्यू पाया जाता है। वसा उत्तक को ही हम एडिपोज टिश्यू भी कहते हैं। बीसवां प्रश्न, हमारे शरीर में वसा संचायक उत्तक कौन सा होता है? तो हमारे शरीर में वसा संचायक उत्तक कौन सा है, एडिपोज। अभी हमने देखा पिछले प्रश्न में एडिपोज टिश्यू जो है वसा संचायक उत्तक है। ठीक है, पौधों में प्रोटीन और अन्य यौगिकों के संश्लेषण के लिए आवश्यक तत्व का उपयोग किया जाता है। तो प्रोटीन और अन्य यौगिक को पहुंचाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा प्रोटीन का जो है, प्रोटीन का अधिकतर भाग क्या है, नाइट्रोजन। ये वही नाइट्रोजन है जो कि वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट पाया जाता है। आपने देखा होगा खिलाड़ी या फिर आपके जो व्यायामशाला में व्यायाम करते हैं, जिम करने के बाद जो है मसल फूल जाता है। तो ये मसल कैसे फूलता है? क्योंकि अब फिर जब थोड़ा देर होता है तो फिर उससे मसल नॉर्मल हो जाता है। तो ये कैसे होता है जिम करने के बाद? क्योंकि उसमें नाइट्रोजन गैस भर जाती है मसल्स के अंदर। और यही जो नाइट्रोजन है हमारे वायुमंडल का प्रमुख गैस है, और यही नाइट्रोजन जो है प्रोटीन के लिए भी उम्मीदवार, ये जिम्मेदार है, और यही नाइट्रोजन जो है पेड़ों के विकास के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, और यही नाइट्रोजन जो है आपका यूरिया में पाया जाता है। पैंतालीस परसेंट से भी ज़्यादा नाइट्रोजन जो है यूरिया में पाया जाता है और ये पूछा जाता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, नाइट्रोजन। इक्कीस का ए बिल्कुल सही जवाब है। और जीवन के लिए नाइट्रोजन चक्र जो है उसके लिए भी हमने पढ़ा है केमिस्ट्री में, नाइट्रोजन चक्र कैसे काम करता है हमारे शरीर में, ठीक है, हमारे वातावरण में। बाईसवां प्रश्न देख लीजिए क्या पूछ रहा है, कौन सा मुख्य ऊतक है जो किसी पौधों में इसकी जड़ों से पत्तियों तक तक जल पहुंचाता है? तो मैंने बताया है जाइलम। जाइलम से क्या पता चलता है, जल। फ्लोएम से क्या पता चलता है, फूड।
तो जल कौन पहुंचाएगा? जाइलम। तो ये ट्रिक आप याद रखिए, जाइलम जल पहुंचाएगा, जल और मिनरल यानी कि खनिज लवण पहुंचाएगा। और ये एक दिशीय होता है यानी नीचे से ऊपर की तरफ होता है, जबकि फ्लोएम जो होता है ऊपर भी जाता है नीचे भी जाता है, यानी ये दो दिशीय होता है। ये भोजन पहुंचाने का काम करता है विभिन्न भागों में, ठीक है। तो ये हो गया आपका जाइलम और ये आपका जो है फ्लोएम हो गया। तो टू वे होता है फ्लोएम में, जाइलम में वन वे होता है, यहाँ आप देख भी सकते हैं। और हाँ, इस PDF को आपको डाउनलोड ज़रूर करना है, ठीक है। वीडियो देखने के बाद आप PDF डाउनलोड कर दें। कहाँ मिलेगा सर? तो Puri Pathsala नाम का चैनल टेलीग्राम पे है, व्हाट्सअप चैनल भी बनाया गया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में मिल जाएगा, वहाँ से जरूर डाउनलोड कर लें और इसे रिवीजन करें, क्योंकि आप जब देखिएगा तो पता चलेगा एक ही तरह के प्रश्न जो है हर ईयर जो है कुछ ना कुछ सिमिलर से मिलते हुए प्रश्न रिपीट हुए हैं। तो अगर हम सारे प्रीवियस ईयर प्रश्नों को कर दें तो हमारा कोई भी प्रश्न एग्जाम में छूटने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है। इसलिए प्रीवियस ईयर प्रश्नों को करना बहुत ज़रूरी है अगर आप इस एग्जाम में सफल होना चाहते हैं तो। अब देखिए पूछ रहा है शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है। पहले ही प्रश्न में ये बताया गया हीमोग्लोबिन क्या करता है, शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करता है, ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम हीमोग्लोबिन करता है। हीमोग्लोबिन क्या पाया जाता है, तो हेम पाया जाता है, ठीक है। हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, लोहा पाया जाता है। लोहा की कमी से हमारे शरीर में आयरन की कमी से हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, ठीक है। भारत में महिलाओं को, भारत में उपस्थित महिलाओं में सबसे ज़्यादा हीमोग्लोबिन की कमी पाई जाती है। और ये लोहा कहाँ पाया जाता है, तो लोहा जो है हरे पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है भरपूर मात्रा में, इसलिए हरे पत्तेदार सब्जियों खाने की सलाह दी जाती है। तो इसका सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन ए। चौबीसवां प्रश्न, क्लोरेनकाइमा बने होते हैं। अभी देखिए उत्तक चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं, तो जितने भी इस टाइप के उत्तक हैं वो सभी आपको पढ़ने होंगे। तो क्लोरेनकाइमा अभी मैंने बताया, क्लोरेनकाइमा यानी क्या होगा, कुछ याद आ रहा है क्या आपको? चलिए चौबीस का आंसर आपको देना है। पिछले प्रश्न में मैंने इसे एक्सप्लेन किया है। तो ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, कौन सा होगा बताइए। मृदु उत्तक होगा या दृढ़ होगा या तंतु या स्थूल उत्तक, ये आप पे ऊपर मैंने छोड़ दिया। यहाँ आप क्लोरेनकाइमा देख सकते हैं। और यहाँ पे याद रखिएगा क्लोरेनकाइमा में जो है आपका पर्णहरित पाया जाता है, यानी क्लोरोफिल भी पाया जाता है। और ये क्या करता है, ये प्रकाश संश्लेषण करता है, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण करता है, भोजन बनाने में सहायक है क्लोरेनकाइमा, ठीक है। पर्णहरित ये मुलायम टिश्यू जो है आपको दिख पा रहा होगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब आप जरूर दें, जो भी सही कमेंट करेगा उसे मैं हार्ट दे दूंगा, तो पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल सही जवाब है। और आपको किसी प्रश्न में कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें कि सर ये समझ में नहीं आ रहा। पच्चीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि नुकीले पतले सिरों वाली एक लंबी कोशिका क्या कहलाती है। तो देखो नुकीले पतले सिरों वाली लंबी कोशिका जो है दृढ़ उत्तक कहलाती है। और ये किसका भाग है, तो ये कोशिका भित्ति का भाग है, ठीक है। कोशिका भित्ति जो होती है अत्यंत सख्त, मोटी और मजबूत होती है। होता क्या है, सेलुलोज जमते जाता है और सेलुलोज जमते जमते ये मोटा हो जाता है, मजबूत हो जाता है। और ये जो दृढ़ उत्तक है ये यांत्रिक सपोर्ट, यानी कि जैसे ये पेड़ का भाग है तो ये जो है मजबूत रहेगा तभी ना पेड़ टिका रहेगा आंधी तूफान में, तो उसी का काम जो है ये दृढ़ उत्तक करती है। और ये कैसी होती है, लंबी होती है, संकरी होती है और दोनों सिरों से नुकीली होती है, ठीक है, इस टाइप से होती है ऐसे। नीचे पिक्चर है उसमें आपको क्लियर हो जाएगा।
अच्छा देखिए अब छब्बीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि रेशेदार संयोजी ऊतक है जो जोड़ों में हड्डियों को जोड़ता है, तो ये कौन सा है पूछा जा रहा है। तो देखिए ये आपके सामने जो है लिगामेंट, और लिगामेंट टीयर यानी लिगामेंट टूटने की बीमारी जो है सबसे ज़्यादा बास्केटबॉल और फुटबॉल प्लेयरों में देखने को मिलती है, वॉलीबॉल प्लेयर में देखने के लिए मिलती है। होता क्या है कि देखिए जैसे कि हमारे शरीर में जहाँ भी जोड़ होते हैं तो वहाँ पे जोड़ों को, जोड़ वाली हड्डियों को जोड़ने के लिए लिगामेंट यानी कि इसे हिंदी में बोलते हैं स्नायु। दोनों ही आपको याद रखना है, इंग्लिश और हिंदी, कुछ भी पूछ सकता है ना एग्जाम में। अगर आप हिंदी मीडियम लिए हैं और इंग्लिश दोनों में ही तो प्रश्न रहेंगे ही, लेकिन आप दोनों में ही याद रखने का कोशिश ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो देखिए ये जो स्नायु होता है, होता क्या है, देखिए जैसे हमारे घुटने का ऊपर का भाग है, ये नीचे का भाग है, और ये इस तरह से एक दो तीन और बीच में चार जो है लिगामेंट से जुड़ा हुआ रहता है। सामने वाले लिगामेंट को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है एंटीरियर क्रूसिएट लिगामेंट ACL। और ACL tear सबसे ज़्यादा होता है। पूछा जाता है कि कौन सा लिगामेंट टूटता है, तो सामने वाला लिगामेंट जो है खिलाड़ियों को दौड़ने से, झटकों से, उछलने से टूट जाता है, ACL tear होता है। फिर इसका ऑपरेशन किया जाता है, यहाँ पे एक छेद किया जाता है कांटी से, यहाँ पे एक छेद किया जाता है, और फिर इसके अंदर जो है ये आपका फिर से लिगामेंट को इम्प्लांट किया जाता है, और वक्त के साथ और एक्सरसाइज और सही डाइट से ये लिगामेंट सही हो जाता है, फिर खिलाड़ी जो है खेल को चालू कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाड़ी हुए हैं जिनको लिगामेंट टीयर हुई है। उसी तरह से देखिए पोस्टीरियर जो है पीछे वाले लिगामेंट है, ठीक है, और साइड वाले लिगामेंट भी है, ठीक है, लेटरल लिगामेंट भी है, और ऊपर की हड्डी क्या है, फीमर जो कहलाती है, जो कि सबसे बड़ी हड्डी होती है। और ये देखिए पटेला जो है ये चक्की है, है ना, ये चक्री भी कभी कभी टूट जाता है एक्सीडेंट के बाद, तो ये सामने वाली को पटेला कहा जाता है। तो यही है लिगामेंट स्नायु, ये एक संयोजी ऊतक है और रेशेदार संयोजी ऊतक है। देखिए ये फाइबर रूप में है, रेशेदार है, तो ये क्या करता है, जो हड्डियों को जोड़ता है क्या कहलाता है, स्नायु या फिर आपका लिगामेंट कहलाता है। सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन बी। चलिए सत्ताईसवां प्रश्न देखिए, देखिए बोल रहा है मायोसिन और एक्टिन क्या है, चलिए देखते हैं। देखिए ये मसल्स टिश्यू है, ठीक है, मसल ऊतक है, और यहाँ पे जो है एक्टिन जो है ये प्रोटीन का भाग है, ये आप देख सकते हैं एक्टिन, ये क्या है, प्रोटीन का भाग है। और जब ये मुड़ता है तो प्रोटीन जो है रिलीज होती है मसल्स में, सिकुड़न के दौरान जो है ये मांसपेशियों के संकुचन में एक्टिन और मायोसिन जैसे सिकुड़ा प्रोटीन की उपस्थिति पर निर्भर करता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मायोसिन, ये जो है ये आपका मायोसिन है ये, ठीक है। तो ये भी जो है आपने आज तक पढ़ा होगा लेकिन पिक्चर नहीं देखा होगा जहाँ तक मुझे लगता है। तो आज जब आप पिक्चर देखते हैं, साथ में पढ़ाई करते हैं, तो चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहती है, क्योंकि आप उसे चीज़ों को पढ़ के याद रखना मुश्किल है, पिक्चर के माध्यम से याद रखना आसान है। इसलिए मैं आपके लिए खोज खोज के जो है NCERT से और कई जगहों से पिक्चर लेके आता हूँ। ये भी आप देख सकते हैं मायोसिन, ठीक है, ये मायोसिन, ये एक्टिन, तो ये एक्टिन और मायोसिन किसका भाग हो गया, ये आपका प्रोटीन का भाग हो गया, ठीक है। सही जवाब हो जाएगा पेशी प्रोटीन का भाग है मायोसिन और एक्टिन। अट्ठाईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है, इनमें से कौन सा ऊतक प्रचुर मात्रा में वसा संग्रहित करता है। देखिए अभी हमने पढ़ा है, कौन सा हो जाएगा आपका वसा ऊतक यानी कि एडिपोज।
एडीपोज दोनों ही आप याद रखिएगा। वसा ऊतक में वसा, और वसा जो है सबसे लंबे समय तक ऊर्जा को संग्रहित कर सकता है। अब वसा में स्थित ऊर्जा जो होती है, वसा में जो ऊर्जा रहती है वो सबसे ज़्यादा अमाउंट में वसा से ऊर्जा निकलती है, यानी कि फैट से। और इसके बाद जो है कार्बोहाइड्रेट से सबसे ज़्यादा ऊर्जा पाई जाती है। चलिए उनतीसवां प्रश्न बोलिए, जीवित यांत्रिक ऊतक कौन सा है? तो कौन सा होगा? तो जीवित यांत्रिक ऊतक वैसे ही ऊतक के बारे में हम देखेंगे, और जो तीनों ऊतक हैं जिसके बारे में हमने पढ़ा है उसका निचोड़ है ये, ठीक है, उसका निचोड़ है ये। तो इसको आप अगर एक बार ध्यान से देख लें तो अब आपको पूरा से क्लियर हो जाएगा, इंपॉर्टेंट। पहला हमने देखा था पैरेन्काइमा मृदु ऊतक, फिर कोलेनकाइमा और फिर हो गया स्क्लेरेन्काइमा। तो यहाँ पे नाम देखिए क्या है, स्केल। और आपको पता होगा कि हमने जो भी स्केल यूज़ किया है, या फिर आप इसे इंची जिसे बोलते हैं, स्केल क्या होता है, कठोर होता है। तो स्क्लेरेन्काइमा क्या होगा, सबसे ज़्यादा कठोर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, कठोर, सबसे ज़्यादा कठोर, सबसे ज़्यादा मजबूत, सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल जो है आपका हो जाएगा स्क्लेरेन्काइमा। पैरेन्काइमा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मुलायम, ठीक है, जैसे कि ये हो गया आपका आलू का टिश्यू, मुलायम हो गया। अब हो गया क्लोरेनकाइमा, तो ये जो धनिया हो गया या जीरा हो गया, उसके जो तने होते हैं वो आपका क्लोरेनकाइमा के बने होते हैं, वही टिश्यू इसमें पाए जाते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं। उसके बाद हो गया आपका स्क्लेरेन्काइमा, तो आपका जो नाशपाती हो गया, पियर हो गया, उसका जो पौधा होता है, पेड़ होता है, वो मजबूत होता है, तो वो किसका बना होता है, स्क्लेरेन्काइमा का। यहाँ एग्जाम्पल के लिए लिया गया नाशपाती, दूसरे पौधे भी इसमें आ सकते हैं। और जैसे यहाँ एग्जाम्पल के लिए आलू, एग्जाम्पल के लिए आपका धनिया के पत्ते का पेड़ लिया गया है या पौधा लिया गया है, तो ये आपको बस समझाने के लिए। अब यहाँ देखिए प्लेरनकाइमा, प्ले जो है आपका पैरेन्काइमा का जो टिश्यू है, यहाँ आप देख सकते हैं, और इसमें मिडिल वाला भाग ज़्यादा होता है, और ये किनारे जो कोशिका भित्ति जो है, जो सेलुलोज की बनी होती है, वो देखिए कितना पतला है। अगर आप क्लोरेनकाइमा में आए तो देखिए ये थोड़ा सा मोटा हो जा रहा है इससे, है ना, किनारे वाला भाग, और ये जितना मोटा हो जाएगा उतना ज़्यादा ही मजबूत होगा और यांत्रिक सपोर्ट देगा। और अगर आप स्क्लेरेन्काइमा में आ जाए तो देखिए ये कितना ज़्यादा मोटा हो गया, बीच वाला भाग देखिए कितना छोटा हो गया, है ना, तो ये और भी ज़्यादा मजबूत हो गया। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ जो है बीच वाला भाग ज़्यादा है, किनारे पतला है, यहाँ देखिए किनारे मोटा हो गया, यहाँ देखिए किनारे देखिए और मतलब देखिए ये नुकीली है, है ना, किनारे पे नुकीली है, मोटी है, किनारों पे नुकीली है। इसी के बारे में हम ऊपर पढ़ रहे थे ना कि अनियमित होती है, लंबी होती है, ठीक है, कोनों में मोटी होती है। क्या होती है सर, यहाँ पे देखिए अनियमित होती है, जो आपसे पूछा गया था, लंबी होती है, ठीक है, और कोन कोनों में मोटी होती है, कोनों में मोटी होती है, ठीक है। ये आपका हो गया, आपका लॉन्गिट्यूडनल हो गया स्क्लेरेन्काइमा, यहाँ भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये जो क्लोरेनकाइमा है ये कहाँ पाया जाता है, ये तीनों ही जो है आपका एपिडर्मिस के नीचे, एपिडर्मिस के नीचे जो पर्णवृत्त है यहाँ पे पाया जाता है, और ये हरे रंग का होता है, यानी कि इसमें जो है आपका जो है क्लोरोफिल भी पाया जाता है, ठीक है। तो सही जवाब क्या हो गया इस प्रश्न का, सही जवाब का हो गया या जीवित यांत्रिक ऊतक कौन सा, कौन सा आपको दिख रहा है यांत्रिक ऊतक, स्क्लेरेन्काइमा जो है आपका, एक समय एक सेकंड, जीवित यांत्रिक ऊतक जो हो गया आपका क्लोरेनकाइमा हो गया, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है।
अब देखिए तीसवां प्रश्न, मांसपेशियों का वह भाग जो संकुचन उत्पन्न करने के लिए सिकुड़ता, अभी हमने पढ़ा, कौन सा भाग हो गया, वो हो गया एक्टिन। ठीक है, हमने देखा था ना यहाँ, देखिए एक्टिन जो है सिकुड़ रहा है ना, ये देखिए सिकुड़ रहा है। ठीक है, तो मांसपेशी का वह भाग हो गया आपका एक्टिन। मायोसिन भी है, ये जो है मांसपेशियों का प्रोटीन। ठीक है, तो आज हमने 30 प्रश्न देखे और 30 प्रश्न के साथ ही उसके एक्सप्लेनेशन के जरिए 30 से कहीं ज़्यादा, लगभग 70 से 80 प्रश्न हम लोगों ने किया। और ये इस चैप्टर में टोटल 30 प्रश्न जो था प्रीवियस ईयर का था, वो हम लोगों ने डिस्कस किया है। इसके अलावा जो है केमिस्ट्री का और फिजिक्स का भी हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है, तो वो जो है आपको प्लेलिस्ट दिख रहा होगा, ये प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें, नहीं तो चैनल में भी जाके आप देख सकते हैं। और केमिस्ट्री के प्रश्न जो है आपके काफ़ी टफ पूछे जाते हैं। टफ कहने का मतलब है उसमें न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, तो अगर आप समझिएगा नहीं, सिर्फ अगर रटते हैं तो वो आप एग्जाम में नहीं बना पाएंगे। और एक एक नंबर इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंपटीशन अच्छा खासा देखने के लिए मिलेगा, दूसरे स्टेट वाले भी इसमें अप्लाई किए हैं, तो आपको वो केमिस्ट्री का वीडियो और फिजिक्स का वीडियो भी ज़रूर से ज़रूर देखना है और कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट से ही मोटिवेशन मिलता है हमें कि कैसा लगा वीडियो, और शेयर ज़रूर करें दोस्तों के साथ। ठीक है दोस्तों, चलिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।